ओम स्री गनिसानमा जैमातरी स्वागत है दोस्तो आप सभी लोग वाइब फिर से हमारे चैनल चमकती किस्मने वेद पंडित आप सभी का स्वागत करता हैं दोस्तो हम हर रोज अपने चैनल पर आपको कुछ ऐसे उपाए बताते हैं जिने अपने जीवन में अपनाने से आपक जीसे आपके और आपके परिवार की सफलता कुसलता के लिए प्रातना करते हैं और उमीद करते हैं आप लोग अपने परिवार के साथ एक अच्छा जीवन यापन कर पाएंगे दोस्तो 25 मार्च 22 को मा कूसमांडा का नौरात्र है आदी भवानी का चौथा रूप मा कूसमांडा की पूजा नौरात्री के चौथे दिन की जाती है कूसमांडा माता सौर मंडल की अधियास्टी देवी मानी जाती है इसी के साथ मा कूसमांडा को अश्ट भुजाओं वाली देवी भी कहा जाता है इनके आठ हातों में धनुस, बान, चक्र, गदा, अमरित, कलस, कमल, कमंडल, सुसोबित है कहा जाता है कि जब संसार की रचना से पहले चारों तरफ घना धेरा चाया हुआ था तब देवी के इसी रूप से ब्रहमान का सिर्जन हुआ था मा कूसमांडा का एक अर्थ कुम्डा भी है यह एक खास फल होता है जिससे पेठा बनता है इसलिए कहा जाता है कि कुम्डा की बली जेनी से मा कूसमांडा अतिप्रसन हो जाती है दोस्तों इससे पहले हम आपको मा कूसमांडा की आगे पूजा भी धी बताएं हम आपसे कहना चाहेंगा यदि आप पहरी बार हमारे चैनल से वक्ति किसमत पर आये हैं मा कूसमांडा की पूजा में आप पीले रंग के बस्तड धारन करें पूजा के समय देवी को पीला चंदन लगां कुमकुम मॉली और अक्षत चड़ाएं मॉली यानि कलावा अक्षत यानि चावश अब एक पान के पत्ते में थोड़ा सा केशर रखें और ओम ब्रहा ब्रस्पते नमा करते हुए देवी को अर्पित करें और इसके पस्चात ओम कूसमानडाय नमा की एक माला का जब करें और दुर्गा सरस्वती या फिर सिद कुंजी का स्क्रोथ का पार्ट करें क्योंकि मा को पीला रंग बहुत पिरी है इसलिए आप मा को पीले रंग के वस्त पीली चूड़ी और पीली मिठाई का भी भोग लगाए दोस्तों इससे मात यह प्रसर हो जाएंगी और आपकी सारी वनुकामनाय जल्दी पूरी कर देंगी दोस्तों इसी विदी से आप मा कू वीडियो अच्छी लगए और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्युक्त